इस महत्वपूर्ण कारकम में देश भर से जुड़े सभी राजपाल महोदय, लेप्रिनन गवर्नर्स, केंद्रिय मंत्रि मंडल के मेरे साथी घान, रिजर बैंक के गवर्नर, राज्यों के मुख्य सचीव, अलग-अलग इंडिस्ट्री असोशेशन से जुड़े साथी घान, स्टार्ट अप, फिंटेक के दुनिया से जुड़े मेरे इवा साथी, बैंकों के वरिष्ट अधिकारी घान, और मेरे प्यारे भाईयों और भेहनो आज देश डिजिटल गवर्नेंस को एक नया आयाम दे रहा है, यी रुपी वाउचर देश में डिजिटल टांजेक्शन को, डिबीटी को और प्रभावी बनाने में बहुत बड़ी भूमी का निभाने वाला है, इससे तारगेटेड, ट्रांस्परंट और लिकेट फ्री डिलिवरी में सभी को बड़ी मदद मिलेगी, 21 वी सदी का भारत, आज कैसे आधुनिक टेक्नोलोजी की मदद से आगे बढ़ रहा है, टेक्नोलोजी को लोगों के जीवन में से जोड रहा है, ई रुपी उसका भी एक प्रतीख है, और मुझे खुशी है कि शुरुवात उच समय हो रही है, जब देश आजाजी के 75 वर्ष पर अम्रुत महवत्सव मना रहा है, और ऐसे समय में देश ने फिचरिस्टिक रिफॉर्म का एक और एहम कदम बढ़ाया है, साथियों, सरकार ही नहीं, अगर कोई सामान्य संसा या संगठन किसी के इलाज में, किसी की पढ़ाई में या दूसरे काम के लिए कोई मदद करना चाहता है, तो हो कैश के बजाए यी रुपी दे पाएगा, इस से सुनिश्चित होगा कि उसके द्वारा दिया गया धन, उसी काम में लगा है, जिसके लिए वो राशित दी गई है, अभी शुरुवाती चरण में, ये योजना देश के हिल्ट सेक्टर से जुड़े, बेनिफिट्स पर लागू की जा रही है, मान लिजिए, कोई और्गिनाजेशन, सेवा भाउ से, सरकार, भारत सरकार के द्वारा, जो मुप्त वैक्सिन दी चा रही है, उसका लाब लेना नहीं चाहता है, लेकिन जो प्रावेट अस्पतालों में, जहां कुछ कीमत दे कर गई वैक्सिन चल रही है, उसमें देना भेजना चाहता है, अगर वो सो गरीबों को वैक्षिन लगवाने के उसकी इच्छा है, तो वो उन सो गरीबों को E-Rupi voucher दे सकता है, E-Rupi voucher ये सुनिश्च करेगा, कि उसका इस्तेमाल वैक्षिन लगवाने में ही हो, किसी और काम में नहीं, समय के साथ इसमें और भी चीजें जूरती चली जाएगी, जैसे कोई किसी के इलाज पर खर्च करना चाहता है, कोई टीबी के मरीश को सही दवाओं और भोजन के लिए आर्थिक मदद देना चाहता है, या फिर बच्चों को, गर्बबती महलाओं को भोजन और परियावरण से जुरी दूसरी सुविधाय पहुचाना चाहता है, तो इ रूपी उनके लिए बहुत मददगार साबित होगा, यानि इ रूपी एक तरह से परसन के साथ साथ परपज स्पेसिपिक भी है, जिस मकसद से कोई मदद या कोई बेनिफिट दिया जा रहा है, वो उसी के लिए प्रयोग होगा, ये इ रूपी सुनिश्चित करने वाला है, कोई अगर चाहेगा कि वो वृद्धास्रम में बीस नए बेड लगवाना चाहता है, तो इ रूपी वावचर उसकी मदद करेगा, कोई किसी छेत्र में पचास गरीबों के लिए भोजन की ववस्ता करना चाहता है तो ई रूपी वाउचर उसकी मदद करेगा अगर कोई गौशाला में चारे की ववस्ता करना चाहता है तो ई रूपी वाउचर उसकी भी मदद करेगा इसे अबर अगर राष्ट्रिय परिक्ष्य में देखें तो अगर सरकार द्वारा किताबों के लिए पैसा भेजा गया है तो ई रूपी ये सुनिश्चित करेगा कि किताबे ही खरीदी जाएं अगर यूनिफॉर्म के लिए पैसा भेजा है तो उससे युनिफॉर्म ही खरीदी जाए अगर सब्सिडाइज खाद के लिए मदद की है तो वो खाद खरीदने के लिए ही काम आए गर्बवदी महलाओं के लिए दिये गए कैश्व से सिर्फ पोशक आहार ही खरीदा जा सके यानि पैसा देने के बाद हम उसका जो इस्तेमाल चाहते हैं इरुपी वावचर उसे सिद्ध करेगा साथियों पहले हमारे देश में कुछ लोग चाहते थे कि टेकनलोजी और वो कहते भी थे कि टेकनलोजी तो केवल अमेरों की चीज है भारत तो गरीब देश है इसलिए भारत के लिए टेकनलोजी का क्या काम जब हमारी सरकार टेकनलोजी को मिशन बनाने की बात करती थी तो बहुत से राजनेता कुछ खास किसम के एक्सपर्स उस पर सवाल खड़ा करते थे लेकिन आज देश ने उन लोगों की सोच को नकारा भी है और गलत भी साबित किया है आज देश की सोच अलग है नहीं है आज हम टेकनलोजी को गरीबों की मदद के उनकी प्रगती के एक टूल के रुप में देख रहे हैं आज दुनिया देख रही हैं कैसे भारत में टेकनलोजी पारदर्शिता और इमानदारी ला रही है कैसे टेकनलोजी नए अवसरों को पैदा करने में उन्हें गरीबों को सुलब बनाने का काम कर रही है और कैसे टेकनलोजी सरकार और लाल फिता साही पर सामान्य मानवी की निर्भरता को कम कर रही है आप आज के ही यूनिक प्रोड़क को देखिए आज हम यहां तक इसलिए पोहँचे हैं क्योंकि देश ने जनदन खातों को खोलने उन्हें मोबाइल और आधार से जोड़ने और जैम जैसी व्यवस्ता के लिए वर्षों महनत की हैं जब जैम को शुरू किया गया था तब बहुत से लोग इसके महत्व को नहीं समझ पा रहे थे लेकिन इसकी एहमियत को हमने लॉकडाउन के समय देखा जब दुनिया के बड़े बड़े देश परिशान थे कि लॉकडाउन में कैसे अपने गरीबों की मदद करें लेकिन भारत के पास एक पूरी व्यवस्ता तैयार सी है दूसरे देश अपने यहां के पोस्ट ओफिस और बैंक खुलवा रहे थे तो वहीं भारत महिलाओं के बैंक खातों में सीधे आर्थिक मदद भेज रहा था भारत में अब तक डारेक बेनिफिट ट्रांसपर के जरिये करिब साड़े सत्रह लाग करोड रुपिये सीधे लाभारतियों के खातों में बेजे जा चुके है आज केंद्र सरकार तीन सो से जादा योजनाओं का लाभ डिबीटी के माद्यम से डायरेक बेनिफिट ट्रांसपर के माद्यम से लोगों तक पहुचा रही है लगबग 90 करोड देश्वाश्यों को इसके तहट किसीने किसी रूप में लाभ हो रहा है राशन हो, LPG गैस हो, इलाज हो, स्कॉलर्सिप हो, पैंशन हो, मजदुरी हो, गर बनाले के लिए मदद हो ऐसे अनेक लाभ डिबीटी से मिल रहे हैं पी-एम किसान सम्मान निधी के तहट एक लाग 35,000 करोड रुपिये सीधे किसानों के बैंक एकाउंट में पहुचाए गए हैं इस बार तो किसानों से जो गेहूं की सरकारी खरीद हुई हैं, उसका लगभग 85,000 करोड रुपिये सीधा किसानों के बैंक खातों में ही ट्रास्पर किया गया है जेम यानि गवर्मेंट इमार्केट प्रेस पॉर्टल से यह मुम्किन है क्या आट दस साम किस पहले किसी ने सोचा था कि हमारे सर्टिफिकेट्स, डॉक्यमेंट्स हर समय डिजिटली हमारी जेम में होंगे और हर जग़ एक क्लिक पर इस्तिमाल हो पाएंगे आज यह डिजी लॉकर से मुम्किन है क्या आट दस साल पहले किसी ने सोचा था कि भारत में MSME सेक्टर के उद्यमियों को सिर्फ 59 मिनिट में लोन एप्रू हो पाएगा आज भारत में यह भी मुम्किन है और इसी तरह आट दस साल पहले क्या आपने सोचा था कि आप किसी काम के लिए एक डिजिटल वावतर भेजेंगे और काम हो जाएगा आज ये भी इ रूपी के जरिये मुम्किन हो चुका है मैंसे कितने ही उद्हान आपको गिना सकता हूँ इस महमारी के दोरान भी देश ने टेक्निक की ताकत को महसूस किया है आरोग्य सेतु एप का उधान भी हमारे सामने है आज ये एप सबसे जादा डाउनलोडेड एप में से एक है इसी तरह कोविन पोर्टल भी आज हमारे वेक्सिनेशन प्रोग्रेम में वेक्सिनेशन सेंटर के चैन में रेजिस्टेशन में वेक्सिन सेटिफिकेट प्राप्त करने में देश वाच्चों की बड़ी मदद कर रहा है पुरानी व्यवस्ता चल रही होती तो वेक्सिनेशन लगवाने के बाद सेटिफिकेट के लिए दोड़ना पढ़ता रहोता हुआ दुनिया के कई बड़े देशों में भी आज पेपर पर हाथ से लिख करके सर्टिफिकेट दिया जा रहा है लेकिन भारत के लोग एक क्लिक में डिजिटल सर्टिफिकेट डाउनलोड कर रहे हैं इसलिए आज भारत का कोविन सिस्टिम दुनिया के कई देशों को आकर्षित कर रहा है भारत इसे दुनिया के साथ साज़ा भी कर रहा है साथियों मुझे याद है कि चार साल पहले जब भीम एप लॉंच किया गया था तब मैंने कहा था कि वो दिन दूर नहीं जब अधिकाउज बिजनेस टांजिक्शन नोट और सिक्कों के बजाए डिजिटली होंगे तब मैंने ये भी कहा था कि इस बड़लाव से सबसे अधिक गरीबों बंचीतों छोटे व्यापारियों किसानों आदिवास्यों का ससक्तिकर होगा वो एमपावर होंगे आज हम ये साक्षात अनुभव कर रहे हैं हर महिने यूपी आई ट्रांजेक्शन के नए रिकॉर्ड बन रहे हैं जुलाई महिने में तीन सो करोड से अधिक ट्रांजेक्शन यूपी आई से हुए हैं जिसमें छे लाग करोड रुपय का लेंदेन हुआ है आज चाय, जूस और फल सबजी का ठेला लगाने वाले भी इसका उप्योग कर रहे हैं वहीं भारत का रुपे काण भी देश का गवरो भड़ा रहा है सिंगापूर, भुटान में भी इसे लौच किया जा चुका है आज देश में 66 करोड रुपे काण है और देश में 1000 करोड रुपिय का ट्रांजेक्शन रुपे काण से भी हो रहा है इस काण ने गरीब को भी शशक्त किया है उसे इस भावना से भरा है कि वो भी अपने पास डेविट काण रख सकता है उसका इस्तिमाल कर सकता है साथियों, टेकनलोजी कैसे गरीबों को सशक्त करती है इसका एक और उदार है PM स्वनिदी योजना हमारे देश में तो रेहडी पट्री वाले ठेला चलाने वाले भाई बहन है उनके फाइनांचिल इंक्लूजन के बारे में पहले कभी नहीं सोचा गया था